वंदे मातरम मित्रों। जुहू बीच के ऊपर एक गुब्बारा बेचने वाला, हीलियम की गैस के गुब्बारे बेचने वाला खड़ा था और गुब्बारे बेच रहा था। दोपहर में अचानक उसके पास कस्टमर आने बंद हो गए, तो उसने क्या किया, कस्टमर्स को अट्रैक्ट करने के लिए गुब्बारा एक फुलाया और हीलियम गैस से भरा और आसमान में छोड़ देता था। थोड़ी देर बाद फिर और छोड़ देता था, जिससे दूर खड़े लोग देख करके सी बीच पे और आसपास के इलाकों में उससे गुब्बारा खरीदने आ जाएँ। इतनी ही देर में एक छोटा सा बच्चा जो शायद पास में खेल रहा था वो आया और कुर्ते पजामे, इसके कुर्ते को खींच करके हीलियम गैस वाले गुब्बारे बेचने वाले के बोला, अंकल अंकल, क्या ये जो ब्लैक कलर का गुब्बारा है ये भी उड़ सकता है क्या, या जो वाइट कलर का गुब्बारा है ये भी उड़ सकता है क्या? गुब्बारे बेचने वाले ने बोला, गुब्बारे सब उड़ सकते हैं, डिपेंड इस पे करता है कि गुब्बारे के अंदर गैस कौन सी है। जी हाँ, ये हम सब के ऊपर डिपेंड करता है। सफल हम सब हो सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि हमने सफल होने के लिए कौन से अपनी क्वालिटीज़ चुनी है, हम क्या कर रहे हैं जिससे हम सफल हो पाए। मैं प्रवीण नारंग पिछले 21 सालों से लोगों को ये बताता हूँ कि सफलता का सही अर्थ क्या है। अगर हमें ज़िंदगी में सफल होना है तो हमारे अंदर क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए। क्या सफलता का अर्थ पैसे कमा लेना ही है? क्या मनी को अर्न कर लेना ही सक्सेस है या कुछ और है? और कुछ और है तो वो क्या है? उसके लिए हमारे अंदर ज़िंदगी में क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, हमें डिसिप्लिन होना कितना ज़रूरी है, हमें एक अच्छा करेक्टर रखना कितना ज़रूरी है, हमें पॉजिटिवली चीज़ों को बिलीव करना कितना ज़रूरी है, और ऐसी बहुत सारी बातें जो मैं हैबिट्स इनकलकेट करने की कोशिश करूँगा सभी मेंबर्स के अंदर। कोशिश नहीं करूँगा, सक्सेसफुल होऊँगा। और मैं ये कुछ लिमिटेड लोगों के लिए करता हूँ प्रोग्राम, तो आप अगर आपने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है तो ज़रूर करें और ज़िंदगी की सफलता की राह पे चल पड़ें। इसको मैं बोलता हूँ वेज to success. मैं ऑल ओवर वर्ल्ड सवा दो लाख लोगों को ये training दे चुका हूँ पिछले बीस इक्कीस सालों में, और मैं चाहता हूँ कि आप भी इस training को अटेंड करें और नेक्स्ट लेवल पे जाएं। आज ही रजिस्टर करें। Thank you very much for listening to me. Vande Mataram.